फतापूर जनपत के किशनपूर नगर पंचयत पर बने गंगा बाबा मैदान पर एक बार फिर क्रिकेट का रोमांच शुरू हो चुका है आपको बता दें कि नागा बाबा स्टेडियम पर एक बार फिर चौको छको के साथ दर्शकों का जन सहलाब फिर मढनने लगा है किशनपूर में दूसरी बार राजुस्तरिय क्रिकेट टूर्णामेंट के पिल सीजन टू का शुभारंग एक दिसंबर से शुरू हुआ आपको बता दें कि इस टूर्णामेंट में जनपत और ग्यार जनपत से लगभग 32 टीमों का संगम देखने को मिलेगा जिसका उद्खातन कल रविवार को नागाब बाबा क्रिकेट स्टेडियम में स्वामी महीशानंद जी ने फीता काटकर टूर्णामेंट का उद्खातन किया जसमें उद्खाटन मैच पर शिफपुरी स्पोर्ट्स क्लब बनाम खागा स्पोर्ट्स क्लब के बीच मैच हुआ टॉस जीत कर बल्ले बाजी करते हुए शिफपुरी स्पोर्ट्स क्लब ने निर्थारित 16 ओवर की खेल में 9 विकेट पर महज 162 रन बनाए वहीं दूसरी पारी में 112 ट्रन का पीछा करते हुए खागा स्पोर्ट्स क्लब में 3 विकेट शेश रहते हुए मैच को अपने कबजे में कर लिया जिसमें से मैन आफ दा मैच सुरेंद्र को चुना गया कि वायतिक ताउर प्ले प्ले तंडू ले लिया गया है खागा सांगार क्रिकेट चलती हुई स्रीनागा बाबाब स्टोडियों में खागा स्युकूरी के बीच यह मैच खेलादार रहा है जिसमें स्युकूरी ने एक सब्सक्राइन का लक्ष दिया है खागा को और खागा अब तक सतान में रंग बना चुकी हुई अठान में पन्दू जी अठान में बना चुकी हुई है नव और आठ वर का खेल से आठाव और चलेगा 48 गेंदों में मा भी बताओंगा कितने रंचाहिए 48 गेंदों में यती मिस्वा बताएंगे